नमस्कार, BK business idea चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम बात करेंगे मार्केट में अगर आपको business करके कामयाब होना है, इसी के बारे में बात करेंगे। आप वीडियो को अगर ध्यान से देखिएगा तो आपको बहुत बढ़िया जानकारी मिलेगा, जिससे आप मार्केट में कामयाब हो सकते हैं। समझ में आ गया? इस वीडियो में देखिए, मैंने आपको सीधा दिखाया है कि अगर आप दुकान खोलते हैं मार्केट में, जैसे मान लीजिए अगर आप एग्जाम्पल के तौर पर किराना का दुकान खोलते हैं, समझ में आ गया? आपने रूम लिया, उसका हज़ार दो हज़ार भाड़ा आपको देना पड़ेगा, एडवांस भी पचास हज़ार एक लाख आपको देना पड़ेगा। तो आप जब दुकान खोलिए तो उसके आगे एक आप फास्ट फूड का बनवा लीजिए, आप छोटा सा दुकान, जैसे आपने देखा होगा शीशा उसा लगा कर बढ़िया बन जाता है वीआईपी। तो आप बहुत छोटा आप उसके आगे एक इंस्टॉल लगा दीजिए फास्ट फूड का। उससे फ़ायदा क्या होगा, जैसे मान लीजिए आपको भाड़ा तो देना है और आगे का ज़मीन आपका है, जब आप भाड़ा दे रहे हैं तो आप ही का हुआ, तो उसे खाली रहने से बढ़िया है आप उसके आगे एक इंस्टॉल लगाइए फास्ट फूड का। यह बहुत ही बढ़िया आपका हो सकता है कि आपका किराने की दुकान से ज़्यादा यह चले। आप किसी चीज़ का भी दुकान खोलिए, मैंने एग्जाम्पल के तौर पर आपको बताया है। जैसे यहाँ पर देखिए बीके फास्ट फूड मैंने लिखा है और वहाँ पर बीके जनरल स्टोर, समझ में आ गया? मैंने अपने नाम से ही इसे आप लोगों को दिखाया है बनाकर। तो आप एक रूम लेते हैं, आप दुकान खोलते हैं, उसके आगे आपको एक स्टोर लगाना है फास्ट फूड का। दुकान आप कोई भी खोलिए, लेकिन आपको फास्ट फूड का इंस्टॉल लगाना है। इससे फ़ायदा क्या होगा मैं आपको बताता हूँ। आज के समय में सबसे ज़्यादा चलने वाला अगर आप देखें कम पूंजी में तो सबसे बढ़िया business यही है। अब इसके लिए आपको एक कारीगर खोजना पड़ेगा जो आपको आठ हज़ार दस हज़ार में मिल जाएगा। यह जगह का बात है, हो सकता है आप अगर बड़े शहर में रहते हो तो आपको और ज़्यादा आपको पैसा देना पड़ जाए कारीगर को, लेकिन आप अगर मीडियम जगह पर रहते हैं तो आठ हज़ार दस हज़ार में आपको मिल जाएगा बहुत ही आसानी से। कारीगर बढ़िया होना चाहिए जो थोड़ा कोई भी प्रोडक्ट बनाए तो क्वालिटी का हो और बढ़िया हो। अब इससे देखिए, आपको मान लीजिए, चलिए मान के चलिए दस हज़ार में आपको कार्य आपका कारीगर मिल गया। अब वह दस हज़ार आप अगर उसे देंगे तो आप उस दुकान से, बस आप फास्ट फूड के दुकान से ही कम से कम तीस हज़ार चालीस हज़ार कमाएंगे।
यह गारंटी है। बस क्वालिटी का आपका होना चाहिए प्रोडक्ट और मार्केट में होना चाहिए, यह नहीं है बहुत छोटा मार्केट नहीं। तो आप अगर किराने का बड़ा दुकान या किसी चीज़ का दुकान खोलते हैं तो आप मार्केट के अगर हो सके तो बीचों बीच में खोलिए। इस पर मैं एक और वीडियो बनाऊंगा, यह तो मैंने आपको यह दुकान दिखाया है। अगर इस पर ज़्यादा लाइक वाइक आएगा तो इसे मैं पूरा एकदम मार्केट बनाऊंगा, समझ में आ गया। और मार्केट में आपको किस जगह पर दुकान खोलना चाहिए यह सब आपको जानकारी मिलेगा। तो मान लीजिए आप अगर दस हज़ार कारीगर को दे रहे हैं और जो भी आपका रूम का भाड़ा हो, आप तो उससे भी कमाएंगे, आप उससे भी कमाएंगे। हो सकता है कि मान लीजिए आपका थोड़ा किराने का दुकान अगर लो चल रहा है तो उससे आप कमाएंगे। हो सकता है कि आपका थोड़ा यह फास्ट फूड का दुकान चल रहा है तो आप उससे कमाएंगे। तो आपका उसमें लगेगा क्या? कुछ नहीं, आपको दुकान पर जाना ही है, सुबह से शाम तक उस पर रहना ही है। तो उसी समय में आप दूना पैसा कमाएं तो बढ़िया है, समझ में आ गया। आप उससे दूना पैसा कमा रहे हैं, उससे भी कमा रहे हैं, उससे भी कमा रहे हैं। हो सकता है कि आगे चल कर ये आपका फास्ट फूड का ही दुकान बहुत बढ़िया चलने लगे तो आप अपने नाम से और इंस्टॉल लगा सकते हैं अलग-अलग मार्केट में। तो यह सब थोड़ा आप दिमाग लगाएंगे। मैं भी देखिए, मैं एक चीज़ लेकर नहीं बैठता हूँ, मेरा खेती का काम है, टमाटर का खेती मैं करता हूँ, साथ ही साथ यूट्यूब चैनल बनाता हूँ, साथ ही साथ मेरा जो है डिटर्जेंट पाउडर का business यह भी है। तो थोड़ा-थोड़ा अगर पैसा, मैं यह नहीं कहता हूँ मैं बहुत ज़्यादा पैसा कमाता हूँ, लेकिन थोड़ा-थोड़ा अगर कई जगह से आएगा, एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए अगर मैं महीने का बता रहा हूँ, अगर दस से बीस हज़ार मैं अगर यूट्यूब से कमा रहा हूँ, खेत से महीने का नहीं उसमें तो साल का होता है, तो साल का मान लीजिए अगर मैं एक लाख दो लाख अगर उससे कमा रहा हूँ, और मान लीजिए डिटर्जेंट पाउडर के business से मेरा हज़ार बारह सौ अगर हो रहा है प्रॉफिट रोज़ का, तो ये धीरे धीरे करके ज़्यादा पैसा हो रहा है। और मैं एक चीज़ की ये अगर मान लीजिए लेकर बैठा होता जैसे डिटर्जेंट पाउडर का, तो वो हज़ार बारह सौ इतना इनकम आता। अभी यह तो नहीं है बहुत बड़ा मेरा business है, बहुत ज़्यादा चल रहा है। तो छोटे-छोटे business करके आप कई जगह से अगर अर्निंग करेंगे तो आपका ज़्यादा लाभ होगा। इसी तरीके का मैं वीडियो आपको बना के दिखाऊंगा जिससे आपको नॉलेज हो, समझ में आ गया। क्योंकि मैंने प्रैक्टिकल फार्मूला तो बहुत ज़्यादा आपको बनाया है, बीच-बीच में वह भी आता रहेगा, और साथ ही साथ आपको यह भी नॉलेज दिया जाएगा कि मार्केट में आपको कौन-कौन सा business करना चाहिए। तो आप ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करें। मैं तो सोच रहा हूँ एक पूरा 3D animation का सिस्टम बैठाऊँ, लेकिन भाई उसके लिए ज़्यादा पैसा लगेगा। तो अगर आप लोग सपोर्ट करते हैं तो जब इस सिस्टम वो बैठ जाएगा तो मैं आपको एक से एक फिल्म बना के दिखाऊंगा, एक घंटे दो घंटे का फिल्म पूरा मार्केट के ऊपर। चलिए, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।